हाँ देखो बच्चे हो, जैसा कि दो में पैराग्राफ पढ़ा चुका हूँ, तीसरा देखें। At one station my routine of talking with people was interrupted. लेखक कह रहा है कि मेरा स्टेशनों पर लोगों से बात करने का जो सिलसिला था वो इंटरप्टेड हो गया, बाधित हो गया या भंग हो गया। एज सुन एज जैसे ही आई अलाइटेड में उतरा, यानी प्लेटफार्म पर उतरा, a group of young children gathered around me, नौजवान बच्चों के झुंड ने मुझे घेर लिया। दे वर सेलिंग बास्केट में टोकरियाँ बेच रहे थे। हैंड वॉइड हाथ की बनी हुई थी, रीड बास्केट सेटा की बनी हुई थी। विद सिंपल डिजाइन, और उन टोकरियों की सादा डिजाइन डिजाइन थी। एंड पैटर्न्स पैटर्न्स और उन पर कुछ कढ़ाई भी कड़ी थी। They held the basket high shouting words, वे अपनी टोकरियों को ऊँचा करके चिल्ला चिल्ला कर कुछ कह रहे थे। I did not know, लेखक कह रहा है कि मैं नहीं जानता था कि वो क्या कह रहे थे। But conveying unmistakably their desire, लेकिन उनके शब्दों से मुझे उसकी इच्छा, मुझे, मुझे उनकी इच्छा को पता लग रहा था कि वे बच्चे अपनी टोकरियों को बेचना चाहते हैं। These were refugee children, ये शरणार्थी बच्चे थे। When partition between India and Pakistan was decreed, जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा तय हो गया, hundreds of thousand of people pulled up their roots, roots means होता है मूल निवास, एंड चेंज their residences. जब भारत पाकिस्तान का बंटवारा तय हो गया तो हजारों लाखों लोगों ने अपने अपने मूल निवास और ये रेसिडेंस और गृह निवास बदल दिए। Nine million people left Pakistan and came to India driven by the fear of religious fanaticism. लगभग नब्बे लाख लोगों ने पाकिस्तान छोड़ा and came to India, Bharat आए, driven by the fear of religious fanaticism, धार्मिक कट्टरता के कारण आए थे। यानी पाकिस्तान से हिंदू लोग आए थे, उन्हें डर था कहीं पाकिस्तान में अगर हम रहे तो मुस्लिम लोग हमें मार न डालें, और यहाँ से कुछ हिंदू, यहाँ से कुछ मुसलमान पाकिस्तान गए, उन्हें डर था कहीं यहाँ ना हिंदू मार डालें। तो पाकिस्तान से जितने भी हिंदू आए थे वो डर की वजह से आए थे, धार्मिक कट्टरता का भय बढ़ गया था कहीं आगे चल के हमें मार न डालें। They were poor people to start with, यानी उनका प्रारंभ एकदम गरीबी से हुआ, क्योंकि जो भी चीज़ें थी, सामान था, थोड़ा बहुत लेके आए, प्रॉपर्टी वहीं छूट गई, इस वजह से गरीबी से तो उनका प्रारंभ हो गया, क्योंकि उनका बहुत सारा सामान वहीं रह गया, प्रॉपर्टी रह गई। They were poorer as they began their long trek, लंबे रास्ते ने उन्हें और ज़्यादा गरीब कर दिया। पुअर मीन्स होता है गरीब, पुअरर मीन्स होता है और गरीब बना दिया। किसने? लॉन्ग, लॉन्ग ट्रैक। अरे कहीं दूर आप जाएँगे तो रास्ते में बहुत सारा खर्चा होता है, इस तरह से उन लोगों का भी कुछ खर्चा था, तो लंबे रास्ते ने उनको और गरीब बना दिया। फॉर क्योंकि all they could फॉर मीन्स होता है क्योंकि, क्योंकि ये कम फॉर लगा दो तो कंपाउंड हो जाता है और फॉर की जगह because लगा दो तो कम्प्लेक्स हो जाता है। फॉर क्योंकि all they could carry was a bit of food, और जो भी खाने पीने की सामग्री लाए थे वह बहुत जल्दी से समाप्त हो गई थी। एंड ए फ्यू बिलोंगिंग्स, और जो भी सामान था वो भी खत्म हो गया था। सून बहुत जल्दी ही they were out of food, और, और बहुत जल्दी उनमें से कुछ ऐसे थे जिनमें खाने पीने की सामग्री उनसे समाप्त हो गई थी। A few days after they started, कुछ दिनों बाद, ए फ्यू का मतलब कुछ दिनों बाद, they started वे प्रारंभ हो गए थे। They began to fall by the way side, वह सड़क के किनारे जहाँ वे from the weakness of hunger, भूख ने बनाया था कमजोर, यानी भूख से की कमजोरी से वह इतने कमजोर हो गए थे कि वे सड़क के किनारे गिरने लगे थे। And died where they fell, और, और वेयर जहाँ पर वे गिरते थे वहीं पर वो मर जाते। एंड डाइड और मर जाते थे, वेयर they fail जहाँ गिरते थे वहीं पर मर जाते थे। फिर आप हमने तीसरा पढ़ा दिया, चौथा देखें। The children selling basket were sons and daughters of these refugees. लेखक कह रहा है जो स्टेशन पर बच्चे, लड़के और लड़-, लड़के, लड़के और लड़कियाँ जो सामान को बेच रहे थे, ये लड़के और लड़कियाँ उन्हीं शरणार्थी लोगों के थे जो पाकिस्तान से भारत आए थे। दे और their parents and relatives had gathered, gathered in, in the cities, यानी वे उनके माता-पिता और उनके रिश्तेदार शहर में इकट्ठे हो गए थे। सेटिंग अप स्टॉल्स, दुकानें उन्होंने लगा ली थी। मैन्युफैक्चरिंग कुछ बनाते थे। सिंपल आर्टिकल, साधारण आर्टिकल को सामान, आर्टिकल में सामान, सामान को बनाते थे। Trying to make a living in markets already overcrowd, वे उस बाजार में रहने की कोशिश कर रहे थे जिस, जिस मार्केट में पहले से बहुत भीड़ भरी हुई थी। They lived in cloth, way, way tent, cloth का मतलब होता है कपड़ा, यानी टेंट में रहते थे। एंड ग्रास शेड, और घास फूस की झोपड़ियों में रहते थे। That line the street, और जो घास फूस की झोपड़ियाँ और तंबू टाइप मेले में लगा लेते, ऐसे ही लाइन लाइन से उन्होंने लगा लिया था। The parents among these refugee had been accustomed, वो एक्यूस्टम्ड, इसका मतलब होता है व्यस्त, to little all their lives for the annual income of an agriculture family does not on the average of exceed one hundred dollar a year. वो कह रहा है कि पीसेंट मीन्स होता है किसान, जो भी लोग आए थे उनमें से ज़्यादातर किसान थे। वो मेहनत करते थे, मेहनत करने पर यानी को वह इतना पैसा कमाते थे कि वो कह रहा है One hundred dollar a year, यानी एक वर्ष में वन हंड्रेड केवल सौ डॉलर पैसा कमा पाते थे, इतनी मेहनत करते थे एक साल में। The average unskilled labour makes thirty cents a day, अगर उनका एवरेज लगाया जाए तो एक दिन में थर्टी सेंट्स मिलेगा और less than two dollar a week, और एक सप्ताह में दो डॉलर से भी कम मिलेंगे, यानी पूरे पूरे दो डॉलर की भी उनकी कमाई नहीं थी। There is one meal a day, और उतनी कमाई से सिर्फ एक समय का मील यानी साधारण भोजन मिलता था। और जिस भोजन में क्या क्या होता था, एन ऑनियन प्याज होती थी, ए पीस ऑफ ब्रेड और रोटी होती थी, a bowl bowl of pulse, और वह यानी एक दाल का कटोरा मिलता था विद मिल्क, जिसमें थोड़ा बहुत दूध भी हो सकता, perhaps a bit bit of goat cheese, और हो सकता है कि पनीर सो बकरी के दूध की पनीर भी मिल जाए, इतना कम मिलता था। नो टी, जिस भोजन के साथ न तो कोई चाय मिलती थी, नो कॉफ़ी, न कॉफ़ी मिलती थी, नो फैट, ना कोई किसी प्रकार का मक्खन मिलता था, नो स्वीट्स, न मिठाइयाँ मिलती थी, नो मीट, ना ही उस इतने भोजन में सारे भोजन में ना ही कोई मांस मिलता था। One hundred dollars a year is not two dollars a week, यानी एक साल में अगर उन्हें दो, दो, दो डॉलर भी मिलता तो भी एक सप्ताह में उन्हें दो डॉलर नहीं प्राप्त हो सकता था। येट फिर भी even that small amount is hard to earn by selling basket to people too poor to buy them, यानी इतनी छोटी सी इनकम के लिए उन्हें इतनी मेहनत करनी पड़ रही थी बहुत ज़्यादा। That no doubt is the reason these little children descended on me like locusts. लेखक कह रहा है इसमें there is no doubt, that no doubt is the reason, वो लेखक कह रहा है इसमें कोई संदेह नहीं है, यही कारण है कि लिटिल चिल्ड्रेन यानी बे बच्चे डेस्केंडेड टूट पड़े on me like locust, locusts निसंदेह बे बच्चे हमारे ऊपर यानी लेखक कह रहे मेरे ऊपर टिड्डियों की तरह टूट पड़े। टिड्डियाँ एक ऐसे पक्षी होते हैं जो एक साथ मिलकर के चलते, जिस खेत में बैठ जाए उसमें सुपड़ा साफ करते, तो वो कह रहा है टिड्डियों की तरह मेरे ऊपर टूट पड़े थे वे बच्चे। आई एज अमेरिकन, वो आई आई एन अमेरिकन में अमेरिका का था, by doubtless the most promising market they had seen, मैं मैं अमेरिका का था और प्रॉमिसिंग मीन्स होता आशाजनक, ये लिखा है। बच्चों ने मुझे एक अच्छा ग्राहक समझा था, उन्होंने लगा था आशापूर्वक ये एक अच्छा ग्राहक है, हमारी मार्केट यहाँ पर हो जाएगी, यानी हमारा सामान यहाँ पर बिक जाएगा, ऐसा बच्चों ने मूड बनाया था और वे बच्चे मेरे ऊपर टूट पड़े थे अपनी अपनी टोकरियाँ बेचने के लिए। ये आपके दो पैराग्राफ हो चुके हैं, शेष दो पैराग्राफ में और करा दूंगा, सो पूरा सारांश हो जाएगा। Okay, thank you for watching.